Hello friends, welcome to only IAS foundation. सभी फ्रेंड्स का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की क्लास में बच्चों हम बात करने वाले हैं public facilities की, जन सुविधाओं की, और देखेंगे कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ये प्राइमरीली जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वह government की है कि वह हमें public facilities को प्रोवाइड करे। तो अब तक हम बात कर चुके हैं Indian constitution, secularism, parliament and making of law, judiciary, social justice and marginalised, economic presence in government. ये जो आपका यूनिट फाइव है इसमें टू चैप्टर्स है। फर्स्ट जिसकी हम आज बात करने वाले हैं और सेकंड जिसकी हम नेक्स्ट और लास्ट आपकी क्लास होगी लॉ एंड सोशल जस्टिस, और इसके बाद फिर हम Class 8 का जो Geography है वह देखेंगे। बेसिकली ये जो चैप्टर है ये आपको कुछ बातें बताता है। सबसे पहले आपको चेन्नई का जो एग्जाम्पल है वह बताया गया कि किस तरीके से यहाँ पर वाटर स्ट्रेस है, किस तरीके से लोगों को केवल शायद थ्री बकेट्स ही जो पानी है वह मिलता है पूरे अपने दिन भर के यूज़ के लिए। तो यहाँ पर वाटर की बात करेंगे और साथ ही हम चेन्नई का एक जो केस स्टडी उदाहरण है उसकी बात करेंगे और इसको हम जोड़ेंगे हमारे UPSC मेंस का जो इशू है। आप देखेंगे कि जो भी इस तरह के चैलेंजेस है, चाहे एनवायरमेंटल चैलेंजेस की बात करें, उसमें वाटर जो स्ट्रेस है वह भी शामिल है। सो हम इसकी चर्चा करेंगे, थोड़ा सा हम आ, आपका जो वाटर स्ट्रेस वाला टॉपिक होगा इसको विस्तार से देखेंगे। सेकेंड हम बात करेंगे water as part of fundamental right to life. Right to life आपका आर्टिकल 21 है एंड राइट टू लाइफ में हर उस बात को शामिल किया जाता है जो हमारे सर्वाइवल से जुड़ी हुई चीज़ें हैं। फॉर एग्जाम्पल चाहे हम राइट टू फूड की बात करें, फॉर एग्जाम्पल चाहे हम राइट टू वाटर की बात करें, या फिर हम राइट टू लाइवलीहुड की बात करें। समय समय पर देश के विभिन्न जो कोर्ट्स है, सुप्रीम कोर्ट्स है, उनके द्वारा ये जजमेंट्स दिए गए कि जो भी इस तरह के, चाहे हम वाटर की बात करें, clean and fresh water, drinking water, चाहे हम sanitation हाइजीन की बात करें, ये सारी चीज़ें, पॉल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट की बात करें, ये सब आपके आर्टिकल 21 के अंतर्गत शामिल हो गए। Public facility and government role, ठीक है, देखेंगे कि जो government का रोल है वह क्या है। साथ ही हम S D G thirteen, S D G six, S D G eleven and sustainable development goal जो ट्वेल्व है इसको भी साथ साथ में कनेक्ट करेंगे। ठीक है, क्लियर है? चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि अगर जो आप public facilities की बात करते हैं, सबसे पहले ये देखो कि जो public facilities है आखिर वह है क्या। public facilities का मतलब क्या है? public facilities जन सुविधाएं, public facilities यानी जन सुविधाएं। ठीक है, देखो जैसे कि मैं आपको कुछ बेसिक एमिनिटीज़ की बात बताती हूँ जो हमें मूलभूत सुविधाएं अपने जीवन के लिए चाहिए होती हैं। बेसिक जो एमिनिटीज़ हैं लाइक फूड।
Water, health care, water, health care, electricity, road, public transport, road, public transport, school, colleges, university, school, ठीक है, या फिर हम यूनिवर्सिटीज़ की बात करें तो इन सभी जो एमिनिटीज़ है बच्चों, इन सभी को हम कलेक्टिवली, है ना, such amenities are collectively refer to a public facilities. तो इन सभी जो बेसिक एमिनिटीज़ होती हैं इन सभी को हम कलेक्टिवली क्या कहते हैं, public facilities कहते हैं। कलेक्टिवली हम इसको क्या कहते हैं, public facilities जो है वह कहते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन उठता है कि अगर हमारे ये बेसिक नीड्स है, ये मूलभूत सुविधाएँ हैं हमारे, देखो बेसिक नीड्स का मतलब होता है कि जो आपके सर्वाइवल के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। तो ऐसे में हम देखते हैं कि आखिर ये जो फैसिलिटीज़ है इसे कौन प्रोवाइड करेगा, है ना। तो कॉन्स्टिट्यूशन में बच्चों, कॉन्स्टिट्यूशन में इस बात को माना गया है कि ये जो बेसिक फैसिलिटीज़ है इसको प्रोवाइड करने का जो ज़िम्मा है वह government का है, ठीक है। ये जो फैसिलिटीज़ है इसको प्रोवाइड करने का जो ज़िम्मा है वह किसका है, government का है। सो public facilities चूंकि इनको कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है, रिकॉग्नाइज किया गया है राइट टू हेल्थ में, कॉन्स्टिट्यूशन में रिकॉग्नाइज किया गया है कहाँ पर, राइट टू लाइफ में, जीवन के अधिकार में, right to life. Right to life आपका कौन सा आर्टिकल है, आर्टिकल 21 है ना। आर्टिकल 21 राइट टू लाइफ में जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इसको, इसको शामिल किया गया है। और यहाँ पर ये कहा गया कि ये सारी चीज़ें चूंकि आपके सर्वाइवल के लिए, आपके बेटरमेंट के लिए, आपके डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है, और यहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटी जो ये दी गई है वह government के हिस्से में गई है, है ना, कि अगर water, health, education is the being a part of right to life, so government, government is to ensure, government is to ensure adequate public facilities for everyone, public facilities to everyone.
ठीक है, तो यहाँ पर government जो है, सरकार जो है, इस पर इस बात की अकाउंटेबिलिटी, उत्तरदायित्व है कि जो ज़रूरी है हमारे जीवन के लिए वो फैसिलिटी जो है वह हमें प्रोवाइड करे। ठीक है, so basic amenities, the government is required to facilitate the provision of basic amenities like water, health care, education, है ना, और इन सभी को such amenities are collectively referred to a public, uh, facilities, जन सुविधाएं, एंड कॉन्स्टिट्यूशन में इसको रेफर कहाँ पे शामिल किया गया है, राइट टू लाइफ, जीवन के अधिकार में। आर्टिकल 21 में इन सभी बातों को शामिल किया गया और इसमें government is to ensure adequate public facilities to everyone. तो इन सुविधाओं से फैसिलिटेट करना मेनली किसका वर्क होगा, किसकी ड्यूटी होगी, government की ड्यूटी होगी। ठीक है, अच्छा देखो, वाटर स्ट्रेस आपके मेंस का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो जो भी इस तरह के चैलेंजेस है हमारी सोसाइटी में, एक एनवायरमेंटल इशू भी है बहुत बड़ा, काफ़ी सारी रिपोर्ट्स इससे जुड़ती है, करंट अफेयर का बहुत बड़ा मुद्दा है, तो आपको वाटर स्ट्रेस पूरा कंप्लीट करना है। कुछ हेल्प मैं आपकी करती हूँ कि आपको जो वाटर स्ट्रेस है वह कैसे कवर करना है। ठीक है, चलो आओ कुछ पॉइंट्स मैं आपको बताती हूँ वाटर स्ट्रेस के बारे में। पानी की जो कमी है, ठीक है, वाटर स्ट्रेस के बारे में कुछ पॉइंट्स जो है वह हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले तो ये देखो कि अगर आपको डिफाइन करना हो कि वाटर स्ट्रेस का मतलब क्या है, अगर आपको डिफाइन करना हो, वैसे तो हम कहते हैं कि भाई इतना एक तिहाई पानी है हमारी पृथ्वी पर, हमारे अर्थ पर, हम देखें हम सरफेस पर जो है, है ना, वो बहुत ज़्यादा है। और ऐसे में जब हम देखते हैं कि अगर एक जो तीसरा हिस्सा है वह ढका हुआ है पृथ्वी पर, जल से ढका हुआ है, और ऐसे में फिर भी हम वाटर स्ट्रेस की बात करते हैं, तो वाटर स्ट्रेस का मतलब ये नहीं है कि हमारे यहाँ पानी नहीं है पृथ्वी पर, इसका मेन मतलब ये है कि हमारे पास फ्रेश वाटर जो है वह अवेलेबल नहीं है, है ना। सो वाटर स्ट्रेस को क्या, क्या डिफाइन किया गया है, is a insufficient fresh, fresh water resources. So water stress क्या है, is a insufficient, is a insufficient fresh water resources. ठीक है, is a insufficient fresh water resources. Water stress, तो मेन जो कमी है, मेन जो प्रॉब्लम है वह पानी की नहीं है, है ना, वह मेन कमी किस चीज़ की है, फ्रेश वाटर की, कि हमारे यूज़ के लिए जो पानी अवेलेबल है वो अवेलेबल नहीं है। आप देखेंगे कि जो फ्रेश वाटर है ज़्यादातर वह ग्लेशियर्स पे अवेलेबल है, और ग्लोबल वार्मिंग और ये एक बहुत बड़ी समस्या है जिससे ग्लेशियर्स तेज़ी से पिघल रहे हैं, जिससे जो बाढ़ की समस्या है वह बढ़ रही है, है ना, अचानक से। तो यहाँ पर इसको डिफाइन किया जाता है कि आपके पास जो फ्रेश वाटर रिसोर्सेज है वह अवेलेबल नहीं है, ये वाटर स्ट्रेस हो गया। अब आगे देखो, एक रिपोर्ट कहती है कि 1.1 बिलियन जो पीपल है, अब मैं कुछ रिपोर्ट्स कुछ फैक्ट्स की बात करती हूँ, ठीक है, जो कि आपके मेंस की आंसर राइटिंग के लिए बहुत ज़रूरी है।
कुछ मैं रिपोर्ट की बात करती हूँ बच्चों, तो एक रिपोर्ट ये कहती है कि 1.1 बिलियन जो पीपल हैं, 1.1 बिलियन जो पीपल हैं वर्ल्ड वाइड, पूरे विश्व के अकॉर्डिंगली अगर हम देखें, है ना, तो इनके पास lack access to water, lack access to water, ठीक है, पानी की जो पहुंच है वह पर्याप्त नहीं है, वो जो पहुंच है वह काफ़ी कम है। तो 1.1 बिलियन पीपल ऐसे हैं वर्ल्ड वाइड पूरे विश्व में जिसके पास एक्सेस पानी का कम है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट हम देखेंगे 2017 की अगर मैं एक रिपोर्ट की बात करूं, एक रिपोर्ट 2017 की रिपोर्ट देख बताती हूं मैं आपको, जिस रिपोर्ट में ये कहा गया 2017 में ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट, जो कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है ना, देखो कौन सी रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे कि नीति आयोग भी वाटर को लेकर कुछ जो इंडेक्स है वह पब्लिश करता है, कुछ रिपोर्ट्स पब्लिश करता है। तो जब कभी वाटर क्राइसिस, वाटर स्ट्रेस, ये सारी चीज़ें लिखो तो आपको उन रिपोर्ट्स के जो फैक्ट है, जो डेटा है, अपनी मेंस आंसर राइटिंग में यूज़ करने होते हैं। तो कभी भी केवल वाटर स्ट्रेस लिखना है तो ऐसे नहीं कि बस हमें स्ट्रेस बताया जा रहा है कि भाई ये वाटर स्ट्रेस है, बेसिक बेसिक बताया जा रहा है। हमें इसको हमेशा करंट अफेयर से जोड़ना है, हमेशा हमें रिपोर्ट से जोड़ना है। 2017 में global risk report, global risk जो रिपोर्ट है, अगर आप विश्व स्तर पर जोखिम देखें, रिपोर्ट्स देखें, जो कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा ये जो रिपोर्ट है वह पब्लिश की जाती है, और इसमें कहा गया था कि जो वाटर क्राइसिस है, जो पानी की ये जो समस्या है ना, water crisis third biggest global risk है ना, थर्ड ग्लोबल रिस्क है। तीसरा जो ग्लोबल रिस्क है पूरे विश्व में वह क्या है, पानी की कमी है ना, थर्ड इंपॉर्टेंट एक ऐसा इशू है, और एक ही एनवायरमेंटल इशू भी है। अब देखो हम नीति आयोग की बात करते हैं तो नीति आयोग के द्वारा, ठीक है, नीति आयोग के द्वारा एक जो इंडेक्स है वह पब्लिश किया जाता है, जिसमें कि ये बताया जाता है कि रफली, रफली अराउंड 45% of the population, 45% of the population, जनसंख्या का लगभग 45% जो हिस्सा, हिस्सा है इन इंडिया, भारत में, है ना, in India is facing is facing high to severe water stress, high to severe water stress, जिसमें कि हम चेन्नई, दिल्ली, ये सारे जो सिटीज़ हैं इनके एग्जांपल्स लिख सकते हैं कि 45% ऐसा पॉपुलेशन है जो कि इंडिया में हाईली फेस कर रहा है वाटर स्ट्रेस को। अच्छा, नीति आयोग का एक कंपोजिट, अ, वाटर मैनेजमेंट इंडेक्स भी है, इस तरीके से UPSC क्वेश्चंस भी पूछ लेती है, आपको याद रखना है, ठीक है। तो नीति आयोग का जो इंडेक्स है वाटर कंपोजिट इंडेक्स, उसको भी आपको याद रखना है। तो यहाँ पर हमने डेफिनेशन की बात की, ठीक है। वर्ल्ड लेवल पर कुछ रिपोर्ट्स देखा कि कितने प्रतिशत ऐसे लोग हैं या फिर कितने पर, कितने लोग हैं जिनके पास लैक एक्सेस टू वाटर है, और हमने ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट की जो बात है वह की, ठीक है। अब देखो एक दो पॉइंट्स मैं आपको और बता दूं। अच्छा, वाटर स्ट्रेस कंपोनेंट्स आखिर है क्या? वाटर स्ट्रेस की अगर कंपोनेंट्स की बात करूं कि आखिर वाटर स्ट्रेस में क्या-क्या आएगा, कंपोनेंट्स में देखो हम तीन पॉइंट्स जो है वह देखते हैं। फर्स्ट हम देखेंगे कि एक तो जो पहुंच है वह नहीं है लोगों की, ठीक है। फर्स्ट क्या आएगा कि लोगों की जो पहुंच है वह नहीं है। अगर पहुंच है तो वाटर की जो क्वालिटी है वह ख़राब है, ठीक है, जो गुणवत्ता है वह ख़राब है। तो यहाँ पर अगर वाटर स्ट्रेस की बात करें तो वाटर स्ट्रेस है, इसका मतलब या तो लोगों का, लोगों के पास वाटर का एक्सेस नहीं है, और अगर एक्सेस है तो जो पानी की गुणवत्ता है वह ख़राब है। और तीसरा और इम्पोर्टेंट इसमें हम देखेंगे कि अगर एक्सेस है नहीं है, क्वालिटी है नहीं है, और तीसरा इसमें हम देखेंगे एक्सेस, क्वालिटी एंड अवेलेबिलिटी, कितना उपलब्ध हो पा रहा है, ठीक है। अवेलेबिलिटी, उपलब्धता की भी हाँ बात हम इसमें करते हैं, कितना उपलब्ध है, तो उपलब्धता, गुणवत्ता और पहुंच, ठीक है। अगर ये तीनों चीज़ें आसानी से हो पा रही हैं तो हम मानेंगे कि वाटर एक्सेस नहीं है। अगर इसमें से कोई एक या दो चीज़ें भी नहीं है तो हम मानेंगे कि पानी की जो समस्या है वह किसी पर्टिकुलर जगह पर है। यूएन भी वाटर, अ, जो डेवलपमेंट रिपोर्ट है यूएन के द्वारा वह भी पब्लिश की जाती है, तो हम बहुत सारी ऐसी रिपोर्ट्स देख पाते हैं अभी कि किस तरीके से एक तरह से जो वाटर स्ट्रेस है उसको एक ग्लोबल रिस्क की तरह, और एक वाटर स्ट्रेस जो है एक एनवायरनमेंट, एक पर्यावरणीय मुद्दा है, आपके एनवायरनमेंट से जुड़ता है, एनवायरमेंटल इशू है, ठीक है, एक पर्यावरणीय मुद्दा है, मुख्य मुद्दा है होगा पर्यावरणीय मुद्दा। अब चाहे कृषि की बात करें, चाहे हम अपने घर के यूज़ की बात करें, है ना, तो व्यक्तिगत रूप से और सामूहिक रूप से आपको अपने कार्यों को करने के लिए जो पानी की ज़रूरत होती है वो आपके पास नहीं है, ठीक है। इससे हर चीज़ प्रभावित होगी। अगर हम फूड की बात करें तो हमारे पास जो फूड अभी आसानी से अवेलेबल है, ठीक है, जो भी हमारे पास अनाज आसानी से अवेलेबल है, कृषि अगर हो पाती है, एग्रीकल्चर ठीक से हो पाता है, तो उसके पीछे कारण है पानी। जहाँ पर नहीं होगा वहाँ से जो बाकी सारी चीज़ें हैं, फूड क्राइसिस, सारे क्राइसिस जो है वह वाटर स्ट्रेस से जुड़े। देखो ऐसा क्या नहीं है जो वाटर से जुड़ा हो, कहते भी है कि जल ही जीवन है। देखो खुद सोचो कि अगर मान लो आपके पास गंदा पानी जो है वह पीने के लिए, उसकी क्वालिटी जो है वह ठीक नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पर एक किसान ने इसमें एग्जाम्पल भी दिया हुआ है कि एक जो आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट ने एक हियरिंग की थी जिसमें कि एक रिटर्न लेटर जो है एक महबूब नगर डिस्ट्रिक्ट में एक किसान ने लेटर दिया हुआ था जिसमें ये कहा था कि हमारे यहाँ का जो ड्रिंकिंग वाटर है बहुत ही ज़्यादा उसकी क्वालिटी जो है वह ख़राब हो चुकी है, क्योंकि यहाँ पर जो इंडस्ट्रियल जो जो भी फैक्ट्रीज बनी हुई हैं वो सारी क्या करती है उस वाटर को पोल्यूटेड कर रही है, उसमें जो पॉइजनस जो चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें पानी में मिल जा रही हैं। तो ऐसे में जो आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट है उसके द्वारा जो डिसीजन है वह दिए गए थे कि यहाँ पर जो लोग हैं उनको फ्रेश वाटर जो है वह दिन में इतने लीटर पानी पीने के लिए जो एक क्लीन वाटर है वह अवेलेबल कराया जाए, है ना। तो इस तरीके से हम देखेंगे बहुत सारे ऐसे इसमें केसेस बताए गए हैं कि चेन्नई में पानी की कमी है, और दूसरा कब कब सुप्रीम कोर्ट और विभिन्न जो हाई कोर्ट है उन्होंने ये डिसीजन दिया कि चूंकि राइट टू लाइफ के लिए वाटर बहुत ज़रूरी है और इसी वजह से हमें government जो है इसको प्रोवाइड करेगी। अच्छा देखो government के द्वारा कुछ योजनाएं जो है वह वाटर को लेकर चलाई जा रही हैं। ये आपके लिए एक, जब आप मेंस आंसर राइटिंग करेंगे तो आप वाटर स्ट्रेस, मैं भी आपको एक क्वेश्चन भी बताऊंगी, ठीक है, एक क्वेश्चन भी मैं आप सभी को अभी बताऊंगी कि किस किस तरीके से आपको ये क्वेश्चन मेंस के लिए भी देखना है। तो अगर देखो हम government की कुछ स्कीम्स की बात करें, कभी भी कोई प्रॉब्लम है तो उस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन में government ने क्या स्कीम्स जो है वह लेकर आए हैं वो आपको बतानी पड़ती है। जैसे कि हम अटल भूजल योजना की बात करें, अटल भूजल योजना, ठीक है, इसके अलावा जल शक्ति अभियान, जल शक्ति अभियान, कई स्टेट के द्वारा भी अपने अपने अलग अभियान और योजनाएं चलाई गई, जैसे गुजरात ने सुजलाम सुफलाम योजना, तो एमपी ने कपिल धारा योजना। इसके अलावा जो नीति आयोग का इंडेक्स है, कंपोजिट वाटर इंडेक्स, ठीक है, तो ये कुछ ऐसी स्कीम्स और चीजें हैं जो आप लिख सकते हैं कि हाँ government जो है इसको स्ट्रेस को दूर करने के लिए कुछ कुछ जो उपाय है वह कर रही है, ठीक है। तो ये आपका एक ओवरऑल जो आंसर है वह हो जाता है। चलिए अब एक क्वेश्चन लिख लीजिए, क्वेश्चन एक मेंस के लिए जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन मैं आपको बता देती हूँ, है ना, इस तरीके से आपकी मेंस आंसर राइटिंग जो है मेंस के लिए एक प्रैक्टिस क्वेश्चन मैं आपको देती हूँ। क्वेश्चन है, what is water stress, what is water stress, discuss the current challenges, discuss the current challenges related to water management in India. ठीक है, 200 वर्ड्स में लिखना, 200 वर्ड्स में लिखना। तो इसमें आपको बताना है सबसे पहले कि जो वाटर स्ट्रेस है आखिर ये है क्या, इसकी आपको डेफिनेशंस बतानी है, है ना। और आप यहाँ पर जो अभी एट प्रेजेंट हमारे पास जो चैलेंजेस है वाटर स्ट्रेस को लेके, वाटर मैनेजमेंट को लेके, तो ये भी जो है वह आपको बताना है। 200 शब्दों में आप लिखने की इसको कोशिश करेंगे। तो देखो इसी तरह से जो इश्यूज है वह UPSC पूछता भी है। क्लियर है? कोशिश कर लेंगे इसको लिखने का। आप वाटर स्ट्रेस को समझ चुके हैं और भी जो चीज़ें हैं वह मैं आपको बता चुकी हूँ। चलिए अब हम बात करते हैं कि जीवन के अधिकार के रूप में जो पानी है, water is the part of the fundamental right to life, आखिर ये कैसे जो है वह जुड़ा हुआ है। सबसे पहले देखो बच्चों कि अगर हम देखें कि वाटर जो है वह एक इसेंशियल, बेसिकली एक ऐसी चीज़ है, है ना, इसेंशियल पार्ट है, इसेंशियल है हमारे लाइफ के लिए, हमारी गुड हेल्थ के लिए। साथ ही अगर हमें सेफ ड्रिंकिंग वाटर जो है वह नहीं मिला, क्लीन, क्लीन ड्रिंकिंग वाटर जो है वह नहीं मिला, तो ऐसे में वाटर डिसीजेस होंगी। और कुछ रिपोर्ट्स कहती है कि अगर हम आ, कुछ फैक्ट देख लें तो लगभग 1600 जो इंडियंस है पर डे, पर डे की बात कर रही हूँ, है ना, 1600 जो इंडियंस है die every day because of water related disease. तो जल से होने वाली जो बीमारियां हैं, चाहे हम बच्चों की बात करें या बाकी लोगों की बात करें, तो चाहे डायरिया हो, चाहे कोलेरा हो, इस तरह की बीमारियों से, वाटर रिलेटेड डिसीज से उनकी जो मृत्यु है वह हो जाती है, वह डेथ कर जाती है। सो 1600। अगर सोचो हम एक जो फ्रेश एंड क्लीन वाटर जो है अगर वह अवेलेबल करा दे तो ऐसे में इतने लोगों की जो जान है वह बच सकती है जिन्हें कि वाटर रिलेटेड डिसीजेस के कारण प्रॉब्लम्स होती हैं। सो वाटर क्या है, एक एसेंशियल है हमारी लाइफ के लिए, हमारी गुड हेल्थ के लिए, है ना। चलिए साथ ही हम देखेंगे Access to safe drinking water can help prevent these death and right to water is a part of the right to life under the Article 21 of the Indian Constitution. तो अगर हम आर्टिकल 21 को देखें, आर्टिकल 21 में राइट टू लाइफ, हम कई बार इसकी चर्चा करते हैं। जब भी हम बात हमारे लाइफ की होती है, हमारे जीवन की होती है, तभी हम इसकी चर्चा करते हैं कि आर्टिकल 21 में राइट टू लाइफ है और हमारे जीने के लिए जो भी इसेंशियल, जो भी चीज़ें हो सकती है, जो भी राइट्स हो सकते हैं, वो सभी इसी में आके शामिल हो जाएंगे, है ना। तो यहाँ पर देखो आर्टिकल 21 के अंदर राइट टू वाटर जो है वह राइट टू लाइफ का ही एक पार्ट होगा। It is the right of, of every person, चाहे वह रिच हो चाहे वह पुअर हो, to have sufficient amount of water to fulfil his and her daily needs at the price that he she can afford and other words there should be universal access to water. अब देखो कुछ पॉइंट्स मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर जो आपका ये राइट टू वाटर है, राइट टू वाटर है, एक क्वेश्चन पूछ लूं पहले मैं आपसे, चलिए क्वेश्चन देखो जरा। Consider the following statement about right to water. The right to safe drinking water is a fundamental right explicitly mentioned in the Constitution. The Constitution of India recognizes the right to water are being of part of right to life under Article 21. आपको बताना करेक्ट स्टेटमेंट जो है वह कौन सा है। पहला स्टेटमेंट आपसे कहता है कि जो सुरक्षित पेयजल का अधिकार है वह आपका मौलिक अधिकार है जिसका संविधान में स्पष्ट उल्लेख है, और भारत का संविधान आर्टिकल 21 के तहत पानी के अधिकार को जीवन के अधिकार का हिस्सा मानता है। दोनों सेंटेंस डिफरेंट है। एक में कहा गया कि ये एक इसका भाग होगा और पहला कहता है कि ये बहुत ही क्लियरली मेंशन है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। ठीक है, हम राइट टू इक्वालिटी पढ़ते हैं, राइट टू फ्रीडम पढ़ते हैं, राइट टू लाइफ पढ़ते हैं। ठीक है, अगर हम ये सारे राइट्स पढ़ते हैं, हमने क्या राइट टू वाटर की कभी हमने क्लियरली बात की है? जिन बच्चों को ये लगे कि हाँ क्लियरली मेंशन है, क्लियरली मेंशन बहुत कुछ नहीं है, क्लियरली मेंशन बहुत कुछ नहीं है, लेकिन वो हमारे आर्टिकल 21 का एक पार्ट है। सो, हम इसको एक राइट टू लाइफ का एक पार्ट मानते हैं बच्चों, बट अगर हम ये कहें कि ये जो है वो एक्सप्लिसिटली मेंशन है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, ये गलत होगा। सो, इसमें करेक्ट क्या है? ओनली ऑप्शन नंबर बी, केवल दूसरा जो है वह गलत आ, सही है, फर्स्ट जो है वह रॉन्ग है। ठीक है, अब देखो कैसे कि हमने देखा कि जो राइट टू वाटर है ये आपका आर्टिकल 21 में, आर्टिकल 21 राइट टू लाइफ का एक हिस्सा है, ना कि क्लियर मेंशन है। ठीक है, क्लियर मेंशन नहीं है right to life. Supreme court के द्वारा भी आर्टिकल 21 के अंतर्गत जो है राइट टू लाइफ का पार्ट राइट टू वाटर को माना गया था। ठीक है, साथ ही देखो, और हमने देखा कि यहाँ पर अगर हम ये कहें कि सभी को पानी मिलना चाहिए, सभी के पास जो वाटर एक्सेस है वह होना चाहिए, इसमें कुछ पॉइंट्स जो है वह आ, लिख लो आप साथ साथ में कि हम देखेंगे कि इसमें एवरी पर्सन, कुछ बातें निहित हैं कि राइट टू जो वाटर है सभी व्यक्तियों को हो। ठीक है, एवरी पर्सन डजेंट मैटर कि वह पुअर है या रिच है। सेकंड हम इसमें बात करें कि सफिशिएंट अमाउंट में, ठीक है। सेकंड क्या है बच्चों, सफिशिएंट अमाउंट में अवेलेबल हो, मतलब पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो, ठीक है। एक तो सभी के लिए उपलब्ध हो, सभी को उपलब्ध हो, और दूसरा क्या है, सफिशिएंट, पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो। और इसके अलावा हम देखते हैं तीसरा और इम्पॉर्टेंट इसमें जो पॉइंट है कि अगर मान लो चार्जेस, जैसे कि आप वाटर टैक्स, मतलब वाटर चार्जेस कुछ तो आप देते ही हैं, पानी का बिल आता है ना, नहीं आता है, बिजली के साथ साथ आता है, तो अगर यहाँ पर वो पानी का बिल भी जो आ रहा है तो उसका भी जो प्राइस है वह ऐसा हो जो कि एक पुअर पीपल जो है वह भी क्या कर सके, अफोर्ड कर सके। तो इसका जो प्राइस है वह कैसा हो, अफोर्डेबल हो, है ना। तो यहाँ पर हमने देखा कि प्राइस भी अफोर्डेबल होगा, सभी व्यक्तियों के लिए भी अवेलेबल होगा और सफिशिएंट अमाउंट जो है वह अवेलेबल होगा। और इसलिए कहा जाता है कि जो राइट टू वाटर है बेसिकली इसका यूनिवर्सल राइट टू जो वाटर है यूनिवर्सल एक्सेस होना चाहिए, और यही यूनिवर्सल एक्सेस का मतलब है, ठीक है। यूनिवर्सल एक्सेस, सार्वभौमिक पहुंच। यूनिवर्सल एक्सेस का मतलब क्या है, सार्वभौमिक पहुंच का मतलब यही है कि सभी के पास अवेलेबल हो और एक अफोर्डेबल अमाउंट में जो वो पे कर सकें। सो यूनिवर्सल एक्सेस का मतलब क्या है, when everyone has physical access, when everyone has physical access to a good, किसी भी चीज़ की, किसी भी वस्तु का, है ना, किसी भी वस्तु के एक एवरीवन तक एक एक्सेस हो to a good and can also afford it, and can also afford it, ठीक है। तो वहां पर अफोर्डेबल भी हो और प्लस एक्सेस भी हो, अफोर्ड इट। क्लियर है? मतलब हर व्यक्ति को कोई भी चीज़ पूरी तरह से हासिल हो जाए और वह उसका खर्च उठा सके। तो यहाँ पर दो शब्द हैं, एक तो उसको हासिल हो और दूसरा कि वह उसका जो खर्च है वह आसानी से उठा दे। इसी को यूनिवर्सल एक्सेस जो वर्ड है वह कहा जाता है। तो अब ये यूनिवर्सल एक्सेस हर एक चीज़ के लिए हो सकता है, केवल वाटर के लिए नहीं हो रहा। तो जब अब कभी हम बात करें कि education का एक यूनिवर्सल एक्सेस होना चाहिए, तब भी हम यही बात कहेंगे कि यूनिवर्सल एक्सेस का मतलब ये है। अब देखो, जब आप इन छोटे छोटे से वर्ड्स का मतलब समझते हैं ना, और जब आप इसको लिखते हैं तब आपको ज़्यादा अच्छे मार्क्स मिलते हैं कि अगर आपने लिखा कि हमें education के यूनिवर्सल एक्सेस के लिए क्या करना चाहिए, फिर हमें जस्टिस के जस्टिस को आप यूनिवर्सल एक्सेस के साथ कनेक्ट कर दो, है ना, तब हम क्या कहेंगे कि इसका मतलब ये है कि सभी के पास फिजिकली उस वस्तु का जो पहुंच है वह होना चाहिए, है ना, और वो उसका खर्च आसानी से उठा सके, वही यूनिवर्सल एक्सेस जो है वह कहलाता है। तो ये राइट टू वाटर के कुछ कॉन्सेप्ट्स हो गए। अब देखो।
आर्टिकल 21 आपको हो गया है ना। अब मैं आपको एस डी जी 6 से इसको कनेक्ट हम कर लेते हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल आपने सुने होंगे, नहीं सुने मैं आपको बता दूं। तो यहाँ पर क्या है कि यूएनडीपी, यूनाइटेड नेशनल जो डेवलपमेंट प्रोग्राम है, उसके द्वारा क्या किया गया है, कुछ जो लक्ष्य जो कि 2030 तक जो भी सदस्य देश हैं उनको प्राप्त करने के लिए रखे गए हैं, उसमें हम देखेंगे कि जो आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, जिसे शॉर्ट में एसडीजी लिखा जाता है, एसडीजी जो 6 है वो बात करता है जल और स्वच्छता की, clear water and sanitation, clean water, clean water and sanitation, clean water and sanitation, जल और स्वच्छता, एसडीजी 6 से यह बात करता है, ठीक है। और इसमें एसडीजी 6 ये कहता है access to safe water, sanitation and hygiene is the most basic human need for health and wellbeing. तो यहाँ पर बेसिक नीड के साथ साथ बेस, आ, हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत इसेंशियल है क्लीन वाटर। यहाँ पर हमने देखो right to safe drinking water, जो मैंने अभी आपको आंध्रा का केस बताया, तो स्वच्छ पीने के पानी का जो अधिकार है, right to safe drinking water, right to safe drinking water, ये Andhra Pradesh government, Andhra Pradesh high court के द्वारा 2007 में डिसीजन जो है वह दिया गया था, है ना। तो यहाँ पर और इसके अलावा हम देखेंगे तो सुप्रीम कोर्ट और भी जो कोर्ट्स हैं इंडिया के, उनके द्वारा समय समय पर जब भी इस तरह से मुद्दे आए हैं उन्होंने इसकी जो व्याख्या है वह की है कि किस तरीके से आपके लाइफ के लिए, आपके सर्वाइवल के लिए राइट टू वाटर बहुत ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। अब देखो इसके अलावा बच्चों यूएन कहता है, संयुक्त राष्ट्र की परिभाषा है, right to water entitles entitles everyone to sufficient safe, शब्दों पे ध्यान देना कि यूएन के द्वारा जो पानी की जो परिभाषा दी गई है, है ना, राइट टू वाटर की जो परिभाषा दी गई है उसमें यह कहा गया कि everyone to sufficient, safe, acceptable, physically accessible and affordable water for personal and domestic use. ये डेफिनेशन बुक में दी है, इसको पढ़ लेना। मतलब किसी भी व्यक्ति व्यक्तिगत रूप से और घरेलू इस्तेमाल के लिए पर्याप्त, सुरक्षित, स्वीकार्य, भौतिक रूप से और सस्ती दर पर जो पानी हमें मिलना चाहिए, तो पांच बातें इसमें अवेलेबल हैं, ठीक है। तो यूएन क्या कहता है? यूएन कहता है कि आपके राइट टू वाटर में चार पांच बातें आएंगी कि आपको सभी व्यक्तियों को सफिशिएंट, सेफ, एक्सेप्टेबल, फिजिकली एक्सेसिबल, भौतिक रूप से पहुंच अवेलेबल हो, फिजिकली एक्सेसिबल, ठीक है, एंड अफोर्डेबल, एंड अफोर्डेबल। तो यहाँ पर ये चार पांच पॉइंट्स जो है वह यूएन कहता है कि राइट टू वाटर का मतलब जो है वह ये समझा जाएगा। क्लियर हुआ इतना? चलिए आगे हम चलते हैं। देखो अगर हमें कंक्लूड करना हो इस पूरे राइट टू वाटर के इशू को, तब आप इसको कंक्लूड कैसे करेंगे कि फाइनली जो government है public facilities को, है ना, बेसिकली public facilities को अगर हमें कंक्लूड करना हो तो इसका जो कंक्लूजन है, निष्कर्ष है, वह ये हो सकता है कि चूंकि जो भी public facilities है वह हमारे एक बेसिक जो नीड है, है ना, हमारी जो सर्वाइवल है उसके लिए ज़रूरी है, और यहाँ पर government का ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होना चाहिए कि government जो है वह हमें इसको प्रोवाइड करे। और लेकिन देखो हम देखते हैं कि अभी जो चैलेंजेस है वह क्या है कि हमारे पास जो भी public facilities हम देखें तो उसकी जो पहुंच है ना वो सेटिस्फैक्ट्री नहीं है, संतोषजनक नहीं है। चाहे हम शिक्षा की बात कर लें, चाहे हम हेल्थ केयर्स की बात कर लें, है ना, चाहे हम रोड ट्रांसपोर्ट की बात करें, तो यहाँ पर अगर है तो अफोर्डेबल नहीं है। तो ऐसे में हम कहें जैसे कि अब उड़ान स्कीम है, उसमें कहा गया कि ठीक है तीन हज़ार या चार हज़ार का टिकट होगा, तो जिसमें जिसमें जो आम व्यक्ति हैं वो भी कुछ शहरों के बीच की जो हवाई यात्रा है वह कर सकते हैं। लेकिन ऐसे में क्या वह अफोर्डेबल है उस व्यक्ति के लिए जो बाकी ट्रेन का सफ़र कर रहा है? तो यहाँ पर अगर हमारे पास है भी चीज़ें तो सेटिस्फैक्ट्री नहीं है। इसके अलावा सेकंड हम देखते हैं प्रॉब्लम कि बच्चों इसका शॉर्टेज सप्लाई है, जो भी public facilities हैं उसका जो सप्लाई है वह कम है, शॉर्टेज सप्लाई है, ठीक है। या फिर एक और जो इम्पोर्टेंट है, अगर है भी तो इनइक्वल है, ठीक है, इनइक्वालिटीज है, इनइक्वालिटीज इन डिस्ट्रीब्यूशन, जो वितरण किया गया है उसमें बहुत ही ज़्यादा इनइक्वालिटी है, किसी को मिला किसी को नहीं मिला, है ना। तो ये कुछ ऐसे चैलेंजेस है जो कि पब्लिक जो फैसिलिटीज है इसको प्रोवाइड करने में government को आते हैं, है ना। और यहाँ पर government is to ensure adequate public facilities for everyone, ये इसका बेसिकली सार होगा कि government इसको बात को इंश्योर करे कि सभी को ये जो public facilities है वह मिल सके। तो यही यहाँ पर इसका फाइनली आपको लास्ट लाइन लिखनी है कि government की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वह इंश्योर करें public facilities को सभी लोगों के लिए, क्योंकि ये लोगों के जीवन से जुड़ी हुई हैं, ठीक है। और हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कहता है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि जो government है वो ये सारी चीज़ें अपने नागरिकों को प्रोवाइड करेगी। तो एक डेमोक्रेटिक कंट्री में बहुत ज़रूरी है कि सरकार लोगों को केवल बस राइट टू वोट ना दे, इसके अलावा उनकी सोशल और बाकी लाइफ्स को ठीक करने का जो प्रयास है वह भी करे। ठीक है, आओ कुछ क्वेश्चंस मैं आपको दिखाती हूँ। ये क्वेश्चन आपका डीपीएसपी से रिलेटेड है। देखो, which among the following statement about DPSP, directive principle of state policy, correct statement आपको बताना है। फर्स्ट आपसे कहता है guideline which were incorporate in the Indian constitution but made non justiciable are called the DPSP, है ना। दिशा निर्देश जो भारतीय संविधान में शामिल किए गए थे लेकिन गैर न्यायिक बनाए गए थे उन्हें डीपीएसपी कहा जाता था। गैर न्यायिक नॉन जस्टिशिएबल का मतलब क्या है कि आप इनको इन्फोर्स कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट से नहीं जा सकते, जैसे कि आप फंडामेंटल राइट के लिए जाते हैं, तो नॉन जस्टिशिएबल है। ये बात बिल्कुल सही है। Governmental effort to give effect to DPSP, right to education, Panchayati Raj institution all over the country. ठीक है, डीपीएसपी में प्रभावी बनाने के लिए सरकारी प्रयासों में शिक्षा का अधिकार और पूरे देश में पंचायती राज संस्थाओं का गठन शामिल है। पंचायती राज की बात करें तो उसको गांधीवादी डीपीएसपी भी कहा जाता है, गांधीवादी प्रिंसिपल भी कहा जाता है। ये आपका आर्टिकल 40 में है। ठीक है, साथ ही देखो डीपीएसपी में कहा गया है कि जो government है वह क्या करेगी, एक वेलफेयर के लिए काम करेगी। ठीक है, वेलफेयर, वेलफेयर स्टेट की संकल्पना, कल्याणकारी राज्य, लोगों के कल्याण के लिए काम करेगी। तो public facilities और सारी चीजें प्रोवाइड करना एक तरह से लोगों का वेलफेयर ही है। तो यहाँ पर सेकंड में ये कहा कि right to education, right to education ये बताओ कि डीपीएसपी का पार्ट है या फिर अब ये उठ के आर्टिकल 21 में चला गया है आपके फंडामेंटल राइट्स में 86 जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट था, एग्जैक्टली यही हुआ है ना। तो यहाँ पर राइट टू education अब डीपीएसपी में नहीं है। हम देखते हैं 6 से लेके 14 वर्ष तक के जो बच्चे हैं, ठीक है, उनकी शिक्षा वगैरह का जो भी उनका प्राथमिक और ये अधिकार है ये government उन्हें प्रोवाइड करेगी, है ना। और ये कहाँ पर लिखा हुआ है, ये आपका आर्टिकल 21 में मेंशन है। तो उसमें जो है वह शिफ्ट कर दिया गया था 86 अमेंडमेंट के द्वारा, पहले ये डीपीएसपी में था। ये बात UPSC ने पूछी भी थी कि बेसिकली 86 अमेंडमेंट में हुआ क्या था। अमेंडमेंट में हुआ कुछ नहीं था, बस एक चीज को उठा के दूसरी जगह जो है वह रख दिया था। तो राइट टू education डीपीएसपी के नहीं बल्कि हमारे फंडामेंटल राइट्स का पार्ट हो गया, हमारे फंडामेंटल राइट का पार्ट हो गया। क्यों? क्योंकि अगर हमें education नहीं मिलेगी हम खुद का विकास नहीं कर पाएंगे, सर्वाइव ठीक से नहीं कर पाएंगे, लाइवलीहुड हमें अच्छा प्राप्त नहीं होगा, ऐसे में हमारा राइट टू लाइफ भी खतरे में होगा। तो यहाँ पर राइट टू education है ना, एक व्यक्ति के विकास के लिए बहुत ज़रूरी है, इसको फंडामेंटल राइट में शामिल कर लिया। तो यहाँ पर ये जो सेकंड स्टेटमेंट है वह गलत हो जाएगा, चूंकि सही पूछा ऑप्शन नंबर ए सही है कि डीपीएसपी जो है वह उसका नेचर नॉन जस्टिशिएबल है, लेकिन फंडामेंटल राइट का जो नेचर है वह जस्टिशिएबल है, न्याय योग्य है, है ना। आप इसको इन्फोर्स कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। 5 जो टाइप्स की हमने रिट की भी बात की थी, जैसे कि मेंडामस है, सर्ट्यूररी है, क्यू वारंटो है, ठीक है, याद होगा आपको, रिट्स की हम बात पहले कर चुके हैं। एक और क्वेश्चन देखो, Consider the following statement with reference to public facilities. Electricity, land, public transport, school are known as the public facility. The important characteristics of a public facilities is that once it is provided, its benefit is non-excludable. Public facilities are made available to everyone free of cost. ये बताओ कि अगर पब्लिक फैसिलिटी है, सार्वजनिक सेवा है, तो ज़रूरी है क्या वो कि वह आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट ही अवेलेबल हो? हाँ, अफोर्डेबल की बात की जाती है, अफोर्डेबिलिटी एक चैलेंज होता है नो डाउट, लेकिन यहाँ पर फ्री प्रोवाइड की जाए ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं होता है, ठीक है। हाँ, ये बात सही है कि अगर एक बार जो है रोड बन गई, ट्रांसपोर्ट जो चीज़ें हैं वह शुरू हो गई, तो फिर उसके जो बेनिफिट्स हैं वह मिलते ही मिलते हैं, कम नहीं होंगे, ठीक है। और इलेक्ट्रिसिटी और ये सारी जो चीज़ें हैं वह हमारे लिए क्या है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना था, ठीक है। तो यहाँ पर इनकरेक्ट स्टेटमेंट क्या है, आपका ऑप्शन नंबर जो थ्री है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ओनली थ्री कर देती हूँ थर्ड वाले में, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अब एक और इम्पोर्टेंट जो आपका पॉइंट बचा है कि गवर्नमेंट का क्या रोल है, जो कि हम डिस्कस कर चुके हैं, बट इसको हम देख लेते हैं, ठीक है। तो देखो गवर्नमेंट का बेसिकली यही रोल है कि government must carry the responsibility of providing this to people. ये जो public facilities हैं, गवर्नमेंट का रोल है कि वह प्रोवाइड करे। अब गवर्नमेंट कैसे प्रोवाइड करेगी? गवर्नमेंट के पास जो बजट आता है, जो लोगों का टैक्स है, है ना, तो यहाँ पर जो टैक्स है, जो उन, उनका रेवेन्यू और सारी चीज़ें आ रही हैं, उसी से तो ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट या फिर सारी चीज़ें आपको दिखाई देती है, चाहे education का पैसा हो, education स्कीम का पैसा हो, है ना, या फिर बाकी स्कीम में पैसा हो, तो ये सारी चीज़ें कहाँ से आ रही? गवर्नमेंट के पास जब इतना टैक्स जा रहा है, उसी टैक्स को तो फिर आगे डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है अलग अलग स्कीम, अलग अलग डिपार्टमेंट, मिनिस्ट्रीज को। तो यहाँ पर सरकार का इसमें एक बहुत बड़ा रोल होता है। देन देखो, चूंकि लोगों की बेसिक नीड के लिए ज़रूरी है और हमारे डिसेंट लाइफ के लिए ज़रूरी है कि हमें education और हमें health facilities, health care facilities जो है वह प्रोवाइड हों, और इसके लिए गवर्नमेंट बहुत ही ज़्यादा इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, अकाउंटेबल है। तीसरा हम देखते हैं कि चूंकि राइट टू लाइफ है ना, राइट टू लाइफ की अगर हम बात करेंगे तो right to life that the constitution guarantee for all person living in this country. देश के सभी जो सिटीजन्स नागरिक हैं उन्हें संविधान में चूंकि गारंटी दी गई है इस बात की, राइट टू लाइफ की, जीवन के अधिकार की, and their responsibility to provide public facilities therefore must be that of the government, है ना। तो ये बेसिकली गवर्नमेंट की गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वह इन सबको प्रोवाइड करेगी। इसके अलावा देखो दो और आपके एसडीजी हैं, एक तो मैंने सिक्स की आपसे बात कर ली, ठीक है, एक इलेवन और एक ट्वेल्व। तो एसडीजी इलेवन बात करता है संवहनीय शहर और समुदाय की, इसको मैं लिख देती हूँ। जो आपका एसडीजी इलेवन है ये किससे संबंधित है? सस्टेनेबल सिटीज एंड कम्युनिटी, sustainable cities and समुदाय कम्युनिटीज। और एसडीजी जो आपका 12 है, ठीक है, SDG 11 and SDG 12। SDG 12 में क्या लिखा हुआ है? Responsible consumption and production, responsible consumption and production, जिम्मेदारी से उपभोग व उत्पादन, ठीक है। ये दो और आपको एसडीजी सी में पढ़ लेने हैं। तो public facilities, right to water की हमने यहाँ पर ज़्यादा बात की, फंडामेंटल राइट्स से जुड़ा हुआ है, मेंस का क्वेश्चन देखा, वाटर स्ट्रेस जो कि एक बहुत बड़ा हमारे लिए एनवायरमेंटल इशू है, इससे जुड़ी हुई कुछ बातें हमने की, ठीक है। public facilities क्या होती हैं, क्यों ज़रूरी है, कहाँ लिखी हुई है, लास्ट हमने इसको कंक्लूड किया और इसके लिए चैलेंजेस है कि सेटिस्फैक्ट्री अभी भी अवेलेबल नहीं है, ठीक है। हाउस होल्ड और बाकी कंडीशंस हम देखें कि अभी भी शायद काफ़ी ऐसे कुछ परसेंटेज अभी भी गांव हैं जिनके पास अभी इलेक्ट्रिसिटी उन तक नहीं पहुंची है, है ना, उन तक बाकी जो इंटरनेट और बाकी कनेक्शन है वो नहीं पहुंचे हैं, education नहीं पहुंचा है। आप देखेंगे कि चाहे हम रोजगार की बात कर लें, इनकम की बात कर लें, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिसमें कि अभी आपको इनइक्वालिटीज़ जो है वो इंडिया में दिखाई देती हैं, ठीक है। तो शॉर्टेज सप्लाई है, हैवी तो कम सप्लाई है और इनइक्वालिटीज़ है डिस्ट्रीब्यूशन में, तो ये कुछ ऐसे चैलेंजेस हैं। एंड फाइनली हमने देखा कि government जो है वह इसके लिए इंश्योर करने के लिए जिम्मेदार है। लास्ट जो हमारा टॉपिक बचा हुआ है लॉ एंड सोशल जस्टिस, देखेंगे कि जो हमारे लॉ बनाए जाते हैं वह किस तरीके से सोशल जस्टिस, सामाजिक न्याय को बढ़ावा देते हैं। तो ये आपकी इस क्लास का Class 8 जो आपका polity, social and political life part 3 चल रहा है, इसका आपका लास्ट, अ, चैप्टर होगा, ठीक है। इसके बाद फिर हम जो आपका Geography के, Geography का Class 6 7 हो चुका है, Class 8 की हम चर्चा करेंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्लास में। Thank you, thank you so much.